अब दादी आई हैं तो वो आई है किसी मकसद से और वो मकसद आप सब को मालूम ही होगा कि उनका मकसद है कार्थिक और नायर को एक बर फिर से मिलाना ताकि वो जानती है कि हमारे घर में यानिक कोईंका हाउस की खुशियां सिर्फ और सिर्फ नायर की वज़ा से ही लोट सकती है और जब नायर की वापस होगी उस घर में तब युस घर की खुशिया आएंगी इसलिए वो नायर को लेने वापस आ गई है जहां पहले वो कार्थिक और नायर को एक दूसरे के करीब लेकर आएंगी और उसके बाद नायर को वापस ले आएंगी उदैपूर अपने घर में जहां आपर अब आप देखने वाले हैं कहानी में और भी ज़दा तमाशे खड़े होने वाले हैं जहां पर अब सुरना की नहीं चलेगी और दादी करवाई ये अपनी सारी बाते पूरी ऐसे में कहानी में देखना ये होगा इंटरिस्टिंग कि क्या होता है आगे खास और कैसे चल कर ये कहानी बन जाती है और बिज़ादा कॉम्प्लिकेटे TOP NEWS की रपोर्ट